हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने कस्टम इटरेटर्स को लिख सकते हैं, उनके लिए हमें क्या-क्या पढ़ना ज़रूरी है। तो हम स्टार्ट करेंगे ब्लॉक से, फिर हम बात करेंगे इटरेटर्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कस्टम लूप लिखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ब्लॉक कैसे काम करता है, ब्लॉक का कोड कैसे लिखते हैं और ब्लॉक किस तरह से एग्जीक्यूट होता है और आपके इटरेटर्स कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, और उसके कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ब्लॉक किससे स्टार्ट होता है, जैसे करली बेसिस या फिर डू कीवर्ड से आपका स्टार्ट होता है। अभी तक हम ब्लॉक को यूज़ करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है वन डॉट अप टू। अब ये क्या है, अप टू एक मेथड है, ठीक है। अप टू का काम क्या है, अप टू क्या करेगा, जैसे अगर मैं वन पर कॉल करा रहा हूँ, वन अप टू टेन, तो ये क्या करेगा, वन को टेन तक की वैल्यू को लेके जाएगा, वन से फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, ठीक है। और इसके साथ मैंने क्या कर रखा है, ये ब्लॉक दे रखा है। तो यहाँ पर जो ये मेथड है ये क्या करेगा, इस ब्लॉक में अपनी वैल्यू को पास करेगा, ठीक है। सबसे पहले देखिए हमने क्या कर रखा है यहाँ पर, देखिए मॉड एक्स लिखा हुआ है। अब ये मॉड एक्स मतलब दो पाइप सिंबल के अंदर मैंने एक वेरिएबल दे रखा है। ये क्या है, आपका वेरिएबल है, और ये जो वेरिएबल होगा सिर्फ ब्लॉक की बॉडी तक ही एग्जिस्ट करेगा, उसके बाद नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, जो एक्स है एक वेरिएबल है, ठीक है। और अप टू मेथड क्या करेगा, अप टू मेथड अपनी वैल्यू को, जैसे अगर one dot up to two ten मैंने यहाँ पर भेजा है, तो एक एक करके अपनी वैल्यू को यहाँ पास करेगा, वन को फिर पास करेगा, फिर टू को पास करेगा वेरिएबल में, फिर थ्री को, फोर को, इस तरह से। और फिर मैं जो ऑपरेशन करवाना चाहते हैं वो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। जरूरी नहीं है मैंने एक लाइन पर लिखा है तो आप भी एक लाइन पर लिखें, ठीक है। जैसे मैंने लिखा one dot up to ten मैंने यहाँ पर लिखा, ठीक है, टेन मैंने यहाँ पर लिखा। फिर मैं यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट किया और यहाँ पर कन्वेंशन है कि आप क्या करेंगे, वेरिएबल का नेम इसके साथ एक ही लाइन पे दे दें। ये कन्वेंशन है, आप इसको तोड़ भी सकते हैं, नेक्स्ट लाइन पे भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है। फिर आप यहाँ पर नेक्स्ट लाइन से कोई भी ऑपरेशन जो अपना कोड है वो यहाँ पर लिखवा सकते हैं। फिर आप इसको कर्ली ब्रेसेस को क्लोज कर सकते हैं। तो ये क्या होगा, आपका पूरा एक ब्लॉक होगा, ठीक है। ज़्यादातर इसको एक लाइन में लिखा जाता है बाई कन्वेंशन, ईजी पड़े, लेकिन आपका अगर कोड ऐसा है जिसको एक लाइन में नहीं आ सकता या फिर कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, क्योंकि जो मेन चीज़ होती है वो होती है रीडेबिलिटी। अगर आपका कोड रीडेबल नहीं है, ठीक है, तो वो आपका कोड अच्छा नहीं माना जाता, चाहे आप उसको कितने भी ढंग से लिख लें, ठीक है। रीडेबल होना चाहिए कोड, क्योंकि हम लोग जब काम करते हैं तो क्लाइंट के तौर पर क्लाइंट को प्रोवाइड करवाते हैं, तो वहाँ पर उसको समझ में आना चाहिए कि अच्छा ये कोड लिखा हुआ है, ठीक है, रीडेबल होना चाहिए। ताकि, क्योंकि देखिए जब हम कंपनी में काम करते हैं तो वहाँ पर जब आप का, का, काम कर रहे हैं, किसी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, फिर आपकी जॉब छूट गई, आपने आप जॉब छोड़ दी, तो उस आपका जो कोड लिखा हुआ कोड है वो किसको, किसी और को कैसे समझ में आएगा, ठीक है। तो कोड रीडेबल होना चाहिए, रीडेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है कोडिंग में। तो यहाँ पर हम लोग कोड लिख सकते हैं, फिर हम अपने कर्ली ब्रेसेस को क्लोज कर सकते हैं। तो ये आपका एक ब्लॉक है, ठीक है। किस तरह से काम करेगा, क्या काम करेगा अभी बताएंगे। मैंने जैसे यहाँ पर देखिए नेक्स्ट लाइन पे ही आपको करके दिखाया है कि आप इसको क्या कर सकते हैं, डू कीवर्ड से भी यूज़ कर सकते हैं। अगर डू कीवर्ड यूज़ नहीं करना है तो कर्ली ब्रेसेस भी यूज़ कर सकते हैं डू की जगह पे, ठीक हो गया। फिर यहाँ पर देखिए मैंने क्या कर रखा है, एक हैश लिया है, हैश के साथ ईच मेथड को यूज़ किया है। अब मेरे को यहाँ पर ईच मेथड समझाना नहीं है, मेरा काम यहाँ पर है कि अभी मैं आपको ब्लॉक समझाऊँ। जब ईच मेथड की बारी आएगी तो मैं ईच मेथड भी आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने डू कीवर्ड का फिर से यूज़ किया है, एंड कीवर्ड का फिर से यूज़ किया है, तो ये पूरा हमारा ब्लॉक है। यहाँ पर आप कर्ली ब्रेसेस भी लगा सकते हैं। और फिर मैं यहाँ पर देखिए वेरिएबल ले रहा हूँ, यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है, दो वेरिएबल ले रखे हैं, एक की नेम से और एक वैल्यू नेम से, इनको सेपरेट कर रखा है कॉमा से। अब देखिए इसी तरह से मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पर एक और ब्लॉक क्रिएट कर रखा है। मैंने यहाँ पर डू यहाँ पर स्टार्ट किया और एंड यहाँ पर एंड हो गया, लेकिन ये जो एंड है ये आपके इस इफ़ का है, ठीक है। मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि इफ़ के साथ डू या फिर वाइल के साथ आपका do compulsory नहीं होता है, तो यहाँ पर अगर आप डू लिख भी देते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डू और एंड इसका ब्लॉक है और ये जो एंड है ये इस वाले डू का ब्लॉक है, तो ये भी आपका एक ब्लॉक है। अभी मैं बताऊंगा कलेक्शन मेथड किस तरह से काम करता है, ठीक है, ये मेथड्स के ऊपर बात करेंगे। अब आता है आपका रिटर्न वैल्यू। अब देखिए आपके दो कीवर्ड यहाँ पर यूज होते हैं रूबी में, एक होता है रिटर्न और एक होता है आपका नेक्स्ट। अब देखिए रिटर्न और नेक्स्ट किस तरह से काम करता है। नेक्स्ट क्या करेगा, जैसे रिटर्न क्या होता है, रिटर्न जैसे आपने यहाँ पर नेक्स्ट की जगह यहाँ पर रिटर्न लिख दिया तो ये क्या करेगा, जैसे आपने कोई लूप चलाया है वहाँ पर आपने रिटर्न कर दिया, तो जैसी ये वैल्यू सेटिस्फाई होगी, जैसे मैं यहाँ पर if x equal to nil लिखा है और यहाँ पर मैं रिटर्न करवाना चाह रहा हूँ जीरो को, तो इस केस में जीरो रिटर्न कर देगा, उसके बाद कोई सी वैल्यू चेक नहीं करेगा। मतलब ये स्टेटमेंट आके आखिरी स्टेटमेंट होगी। जैसे कि आपने बोला कि मैंने आधी चेयर बना ली और आपने रिटर्न कर दिया उसको, आधी चेयर ही रिटर्न हो जाएगी, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट में ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट में क्या करता है, ये वैल्यू को पास कर देता है, फिर उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू, जैसे आप मान लीजिए लूप वन पे चल रहा है और एक्स की वैल्यू वन है, इस पर लूप चल रहा है, आपने नेक्स्ट करा के इसको वन को भेज दिया, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, इसके बाद जो कोड लिखा होगा उसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा। ये क्या करेगा, जब एक्स की वैल्यू टू हो जाएगी फिर दोबारा से चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट में और रिटर्न में यही फर्क होता है कि रिटर्न एक बार रिटर्न कर दी अगर इसने वैल्यू तो दोबारा उसको चेक नहीं करेगा, इटरेट नहीं करेगा, ठीक है, दोबारा लूप नहीं चलाएगा। लेकिन नेक्स्ट ऐसा नहीं करता है। नेक्स्ट क्या करता है, जिस वैल्यू पे एक्स की वैल्यू वन पे अगर इसने रिटर्न किया है, ठीक है, अगर लूप चल रहा है, ठीक है, फॉर का loop x is equal to one है, ठीक है, उस केस में तो इसको रिटर्न कर दिया, तो उसके बाद जब एक्स की वैल्यू टू होगी तो दोबारा से कोड चलेगा। अभी हम रिटर्न और नेक्स्ट पे एग्जांपल लेके आएंगे तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए जो भी आप वेरिएबल क्रिएट करते हैं अपने ब्लॉक में वो सिर्फ ब्लॉक के अंदर ही एग्जिस्ट करते होंगे, ठीक है। जैसे मैं फॉर लूप में आपको बता रहा था, फॉर लूप में अगर आप कोई वेरिएबल लेते हैं तो उसके बाहर भी उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे वाइल लूप में जो आप वेरिएबल लेते हैं वो उसके बाहर भी उसको एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन ब्लॉक में ऐसा नहीं होता है। ब्लॉक की जहाँ बॉडी होगी वहीं तक आप उसको एक्सेस कर पाएंगे, उसके बाद जैसे ब्लॉक की बॉडी खत्म तो आपका उसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है, मैंने लिया है one up to four do one semi colon B. अब देखिए वन सेमी कोलन बी में और वन कॉमा बी में क्या फर्क है। मान लीजिए कोई हैश है, हैश है जिसमें मैं ईच मेथड कॉल करवा रहा हूँ। अब ईच मेथड क्या करेगा, ये की और वैल्यू दोनों ही पास करेगा, ए पे की और बी पे वैल्यू सेव हो जाएगी अगर कॉमा लगाए तो। सेमी कोलन कब यूज करते हैं, जैसे कि मान लीजिए मुझे पता है कि अप टू मेथड सिर्फ एक ही वैल्यू पास करेगा मेरी, तो वो ए में सेव हो जाएगी और बी जो वेरिएबल है इसको मैं अपने ब्लॉक के अंदर यूज करूंगा। जैसे यहाँ पर अप टू मेथड क्या पास करेगा, एक वैल्यू पास करेगा, जैसे वन पास करेगा, फिर टू पास करेगा, फिर थ्री, ऐसे फोर तक पास करते रहेगा, वो आपकी ए में आएगी। लेकिन जो बी वेरिएबल है वो मैं इस ब्लॉक के अंदर यूज करना चाहता हूँ, ठीक है, तो उसको प्रिंट करवाना चाहता हूँ, तब मैंने यहाँ पर बी इस तरीके से लिया है। अगर मुझे सी भी लेना होता तो मैं semi colon B A semi colon C लिखता। इसका मतलब जैसे हम पता है हमें कि सेमी कोलन क्या करता है, सेपरेट करता है, जैसे न्यू लाइन सेपरेट करती है, ठीक है, जैसे do method separate करता है वैसे हमारा सेमी कोलन भी सेपरेट करता है। तो ए अलग है, बी अलग है और सी वेरिएबल अलग है। लेकिन जब आप ए कॉमा बी देते हैं तो इसका मतलब जिस मेथड में आपने कॉल किया है वो दो वैल्यू पास करेगा, एक ए में जाएगी दूसरी बी में जाएगी। तो वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। और जैसे मैंने आपसे कहा था कि ब्लॉक में जो आप वेरिएबल क्रिएट करेंगे, जैसे ये बी है, ठीक है, या फिर ए है, वो सिर्फ इस ब्लॉक तक ही एग्जिस्ट करेगा। उसके बाद जैसे अगर मैं उसको एक्सेस कराना चाहूँ या प्रिंट करवाना चाहूँ, कोई ऑपरेशन करवाना चाहूँ तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब एग्जाम्पल से भी समझेंगे। अब देखिए इटरेटर्स एंड इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट्स। अब देखिए इटरेटर्स की बात करेंगे। इटरेटर्स क्या होते हैं, एक स्पेशल मेथड होते हैं। स्पेशल मेथड कैसे, मान लीजिए आपका एक एरे है, ठीक है, इसकी हर एक वैल्यू को आप एक्सेस कराना चाहते हैं तो आप इटरेटर्स का यूज कर सकते हैं। अब इटरेटर कितने तरह के होते हैं, उसमें से आते हैं times, each, loop, up to. ये क्या है, इटरेटर्स के एग्जाम्पल है, ठीक है। इटरेटर्स क्या होते हैं कि हर एक वैल्यू को एक्सेस करेंगे एक बाई एक करके, ठीक है। और एक किसका यूज करते हैं, यील्ड स्टेटमेंट का यूज करते हैं। बैक एंड में जो होता है, जैसे ईच मेथड है, लूप मेथड है, क्या करता है, यील्ड स्टेटमेंट का यूज करता है। जैसे हम ब्लॉक में भी यील्ड स्टेटमेंट बैक एंड में यूज होता है, लेकिन हम यील्ड स्टेटमेंट खुद से भी यूज कर सकते हैं। अब यील्ड स्टेटमेंट पढ़ने के लिए हमें क्या पढ़ना पड़ेगा, सबसे पहले मेथड क्या होते हैं, ठीक है। ब्लॉक हम पढ़ चुके हैं, हम पढ़ेंगे मेथड। मेथड पढ़ने के बाद मैं आपको बताऊंगा यील्ड स्टेटमेंट कैसे यूज कर सकते हैं और इसकी मदद से हम कैसे अपने कस्टम लूप्स को क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो इटरेटर्स होते हैं आपके, वो रिसोर्सेज को डीएलोकेट भी करते हैं। जैसे कोई रिसोर्सेज उनको मिले तो उनको उसके बाद डीएलोकेट कर देंगे। अभी हम एक एक करके सारे मेथड्स के ऊपर बात करेंगे, ठीक है, और सब में क्या डिफरेंस है ये भी बात करेंगे। अब देखिए कुछ मेथड्स आते हैं आपके जो काफी इंपॉर्टेंट है, जैसे collect method, select method, reject method और Inject मेथड। देखिए collect method बिल्कुल मैप की तरह काम करता है। अब देखिए मैप किस तरह से काम करता है ये मैं एग्जांपल समझाऊंगा, और मैप और ईच में क्या डिफरेंस होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। दोनों एक ही तरह से काम करते हैं, लेकिन एक स्लाइटली सा डिफरेंस होता है इन दोनों में, वो हम जानेंगे अभी थोड़ी देर बाद जब हम वीएस कोड में रन करेंगे अपने कोड को। ये PDF में इसलिए दिया गया है ताकि आपको याद रहे जब आप इसको पढ़ें PDF. अब देखिए सिलेक्ट मेथड क्या करता है, सिलेक्ट मेथड आपका क्या करेगा, वैल्यू को तभी रिटर्न करेगा जब ये वैल्यू को ट्रू होगी, कंडीशन जो होगी वो ट्रू होगी तभी इसको ये रिटर्न करेगा, वरना ये फॉल्स पे रिटर्न नहीं करेगा वैल्यू। Reject इसी का उल्टा होता है, सिलेक्ट का उल्टा, ये क्या करेगा, फॉल्स वैल्यू को रिटर्न करेगा। अब बात करेंगे Inject की, काफी इंपॉर्टेंट मेथड है। देखिए अब देखिए Inject मेथड क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है ये, इसको हम समझते हैं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी है। ये क्या करेगा, दो तरह का आर्ग्यूमेंट लेगा, ठीक है। Inject मेथड, एक को मैंने एक्स दिया मान लीजिए, एक को मैंने वाई दिया। तो एक्स क्या कहता है, एक्स कहता है अगर आप कोई आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं, ठीक है, Inject के साथ अगर कोई आर्गुमेंट पास कर रहे हैं तो मैं उसको पहले ले लूंगा, ठीक है। जो फर्स्ट आर्गुमेंट होगा वो आपका आर्गुमेंट होगा जो आपने पास किया है मेथड कॉल कराते समय, ठीक है। और सेकंड जो y होगा वो आपकी वैल्यू होगी। वैल्यू किसकी, किसी कलेक्शन की वैल्यू हो सकती है, ठीक है। अब देखिए फिर क्या होगा, जैसे आप कोई ऑपरेशन करवा रहे हैं, जैसे मैं कह रहा हूँ कि जो x है वो मल्टीप्लाई हो जाए y से, x और y multiply हो गए, मान लीजिए x में पहली वैल्यू आई वन, y में पहली वैल्यू आई टू, ठीक है। आर्ग्यूमेंट आपने पास किया वन और यहाँ पर जो आपका एरे था उसमें पहली वैल्यू थी टू, तो ये आपको आपको y में टू असाइन हो गई। फिर आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये टू बन गया। अब ये जो टू आंसर आया है मल्टीप्लाई करके, ये फर्स्ट आर्ग्यूमेंट फिर से बन जाएगा और y क्या बनेगा, y इसके बाद जो एरे में इसके बाद वाला एलिमेंट होगा वो बन जाएगा। तो पहला आर्ग्यूमेंट क्या लेता है, कोई भी प्रीवियस वैल्यू या फिर जो आपने आर्ग्यूमेंट पास किया है वो ले लेगा, ठीक है, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट। सेकंड आर्ग्यूमेंट क्या लेगा, जो भी नेक्स्ट एलिमेंट होगा इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट में, इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट मतलब जिसको हम इन्यूमरेट कर सकते हैं। अब देखिए वो इन्यूमरेटर क्या होता है, इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट क्या होता है, वो क्लास मैं जब आपको पढ़ाऊंगा तब मैं समझाऊंगा। इन्यूमरेबल ऑब्जेक्ट आप ये समझ सकते हैं कि जिसको हम इटरेट कर सकते हैं, जैसे एरे या हैश। अब हम विजुअल स्टूडियो कोड की तरफ चलते हैं और अपने कोड को एक एक करके सारे समझते हैं, ठीक है। अब देखिए हमने कोड को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले ब्लॉक्स की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने टाइम्स कीवर्ड को यूज़ किया है। यहाँ पर लिखा है थ्री डॉट टाइम्स, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, तीन बार इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, इसको रन करेगा। तो यहाँ पर हमारा तीन बार थैंक यू थैंक यू लिख के आएगा। फिर मैंने यहाँ पर अप टू मेथड यूज़ किया है। अप टू मेथड जैसे मैंने आपको बताया ये फाइव से लेकर अलेवन तक की जाएगा और ये क्या करेगा, ए में अपनी वैल्यू को पास करेगा। जैसे पहले ए में ये पास करेगा फाइव को, और यहाँ पर मैंने सेमीकोलन लगा के बी लगाया है क्योंकि मैं बी में बी को यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अप टू मेथड जो पास कर रहा है वो सिर्फ ए में जा रहा है, बी में नहीं जा रहा है, ठीक है, यहाँ क्योंकि मैंने यहाँ सेमीकोलन लगा रखा है। फिर एक में मैं क्या कर रहा हूँ, पहले ए और बी को प्रिंट करवा रहा हूँ ताकि मैं आपको सिखा दिखा सकूँ कि और ए और बी में वैल्यू क्या क्या है, ठीक है। अभी देखिए बी में कोई भी वैल्यू नहीं हुई इस टाइम पे। फिर यहाँ पर क्या होगा, बी में क्या आ जाएगी, सिक्स वैल्यू आ जाएगी और सिक्स और सिक्स मल्टीप्लाई होकर थर्टी सिक्स प्रिंट होके आ जाएगा। फिर से क्या होगा, आपका ए में सिक्स वैल्यू जाएगी क्योंकि फाइव के बाद सिक्स वैल्यू जाएगी, फिर बी की वैल्यू कुछ भी नहीं होगी, फिर बी की वैल्यू आपकी सेवन बन जाएगी और फिर सेवन इंटू सेवन इस तरह से प्रिंट होके आएगा। तो यहाँ पर देखते हैं आंसर क्या आ रहा है इसका, और यहीं तक चला रहा हूँ मैं इसको। इसको मैंने रन किया तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ए की वैल्यू फाइव प्रिंट होकर कि बी की कोई वैल्यू नहीं है तो यहाँ पर नील लिखा हुआ आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है। फिर यहाँ पर थर्टी सिक्स प्रिंट होकर आया, ठीक है, बी मल्टीप्लाई बाय बी क्योंकि ए प्लस वन सिक्स हो गया, थर्टी सिक्स आ गया। फिर ए की वैल्यू सिक्स हो गई, फिर बी की वैल्यू कुछ भी नहीं है, फिर यहाँ पर बी की वैल्यू में मैंने डाली ए की वैल्यू मतलब सेवन वैल्यू डाली, फिर सेवन इंटू सेवन फोर्टी नाइन, इसी तरह से बाकी वैल्यू यहाँ पर आपके अलेवन तक आ चुकी हैं, अलेवन तक आई। और जब अलेवन आया ए की वैल्यू तो बी की वैल्यू ट्वेल्व थी, twelve into twelve one forty four आपका लिखा हुआ आया, ठीक हो गया। अब देखिए उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर मैंने ए और बी को एक्सेस कराने की कोशिश की है, प्रिंट कराने की कोशिश की है, ठीक है। यहाँ पर से अगर मैं इसको हटा भी देता हूँ, इसको मैं अगर प्रिंट करवाना चाहूँ तो यहाँ पर ये प्रिंट नहीं होगा क्योंकि जो, जो ए वेरिएबल है वो सिर्फ इस ब्लॉक तक ही एग्जिस्ट करता है, इसके बाहर एग्जिस्ट नहीं करता है। अब देखिए मैंने यहाँ पर एक हैश लिया है जहाँ पर मैंने वैल्यू ली है ए और बी की, ठीक है, ये आपकी की होगी वैल्यू, की और वैल्यू। फिर मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, ईच मेथड को यूज़ कर रहा हूँ। अब देखिए ईच मेथड क्या करेगा, ईच मेथड जिस पे कॉल किया गया है, यहाँ पर हमारा हैश पे कॉल किया गया है, तो हैश में हमें पता है कि हैश दो वैल्यू देता है, एक देता है की और दूसरी देता है वैल्यू। तो यहाँ पर हैश ईच जो होगा वो दो वैल्यू पास करेगा, एक की पास करेगा जो कि हम की में स्टोर करा रहे हैं की वेरिएबल पे, और एक वैल्यू वेरिएबल पे स्टोर करा रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर कॉमा लगाया है, ठीक है, ताकि हमारी एक वैल्यू की में जाए, दूसरी वैल्यू वेरिएबल में जाए, दूसरी वैल्यू वैल्यू में जाए। फिर मैं यहाँ पर इसको पुट करवा रहा हूँ की और वैल्यू को, ठीक हो गया। इसको मैं यहाँ पर रन करता हूँ और यहाँ पर मैंने सेलेक्ट करके रन करना था, इसको मैंने रन किया तो A one B two C three इस तरह का आउटपुट मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखिए उसके बाद मैंने मैप मेथड यूज़ किया है। अब देखिए मैप मेथड और ईच मेथड आपको सेम सेम लग सकता है अगर मैं सेम तरह का टास्क यहाँ पर परफॉर्म करवाऊँ तो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर देखिए इसको मैप लिख लेता तब भी हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ता आउटपुट में, सेम आउटपुट आता, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि मैप और ईच में फिर फ़र्क क्या रह गया, तो अभी मैं फ़र्क बताता हूँ आपको। सबसे मैंने इसको कोड को सही कर लूँ, ईच कर लिया मैंने यहाँ पर।
अब देखिए फ़र्क समझ लेते हैं ईच और Map method में। जैसे यहाँ पर मैं एग्जांपल्स आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पर मैंने एरे लिया है और मैंने यहाँ पर Map मेथड को यूज़ किया है और कोई भी चीज़ मैं प्रिंट नहीं करवा रहा हूँ। इस केस में क्या करवा रहा हूँ, मैं चेंज करवा रहा हूँ। जैसे एन जो वेरिएबल था उसमें मैंने टू मल्टीप्लाई करा दिया। जैसे अगर एन में वैल्यू वन, पहले वन आएगी, फिर टू आएगी, फिर थ्री आएगी, फोर आएगी, फाइव आएगी, तो ये टू से मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो ये टू बन जाएगा, ये फोर बन जाएगा, ये सिक्स बन जाएगा, एट और ये टेन बन जाएगा, ठीक है। तो मैप क्या करता है, जो रिटर्न करता है वैल्यू वो आपकी मॉडिफाइड वैल्यू रिटर्न करता है। मॉडिफाइड वैल्यू, ये मॉडिफाई हो चुकी है वैल्यू, ये रिटर्न करेगा। लेकिन ईच मेथड क्या करेगा, मॉडिफाइड वैल्यू को रिटर्न नहीं करता है, जो ओरिजिनल वैल्यू है उसी को रिटर्न करेगा, ठीक है। जैसे कि देखिए पहले मैं इसका आउटपुट आपको दिखा देता हूँ। इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर कुछ भी प्रिंट नहीं करवा रखा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक एरे ले लेता हूँ जिसको मैं एरे वन नेम देता हूँ, ठीक है, और मैं इसको यहाँ पर प्रिंट करवा लेता हूँ एरे वन को। सिलेक्ट करूंगा, रन करूंगा, तो यहाँ पर जो ये वैल्यू रिटर्न करके देगा, क्योंकि मैप जो रिटर्न करता है वो मॉडिफाइड वैल्यू रिटर्न करता है। मॉडिफाइड क्योंकि, तो यहाँ पर मुझे मॉडिफाइड वैल्यू मिलेगी, तो यहाँ पर आप देखेंगे two four six eight ten मिला। लेकिन अगर मैं यही काम ईच के साथ करूँ तो मुझे डिजायर आउटपुट नहीं मिलेगा। मैं चाहता हूँ कि मॉडिफाइड मुझे आउटपुट मिले, लेकिन मुझे मॉडिफाइड आउटपुट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं प्रिंट करवा लेता हूँ सबसे पहले। तो ईच को मैंने सेलेक्ट किया, इसको मैंने रन किया, तो देखिए मुझे जो आउटपुट मिलेगा वो ओरिजिनली वैल्यू मिल रही है, ठीक है। तो मैप मॉडिफाइड वैल्यू देता है और ईच ओरिजिनल वैल्यू देता है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखेंगे। अब हम बात करते हैं विथ इंडेक्स मेथड की। अब देखिए विथ इंडेक्स मेथड क्या करता है, ये इंडेक्स अलॉट करा देता है। जैसे ईच ईच क्या करेगा, पहले वन वैल्यू पास करेगा, टू वैल्यू पास करेगा, थ्री वैल्यू पास करेगा, ऐसे जो भी जहाँ पर आपने इसको कॉल करवाया, जैसे एरे में कॉल करवाया, तो इसके साथ ये विथ इंडेक्स की मदद से इसके साथ इंडेक्स पे अलोकेट कर देगा। जैसे ये इंडेक्स जीरो है, ये इंडेक्स वन है, ये इंडेक्स टू है, इस तरह से इंडेक्स भी एलोकेट करा देगा और उसको हम वेरिएबल में सेव करा सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर विथ इंडेक्स यहाँ पर कॉल किया है, तो यहाँ पर दो वैल्यू मेरे को यहाँ पर रिसीव होंगी, एक एन एक पी। अब एन पे क्या होगा, सबसे पहले मैंने ईच मेथड कॉल कराया, तो ईच मेथड का बेसिक काम क्या है, ये वैल्यू को रिटर्न करता है जिसमें से आपने कॉल कराया है, तो एरे की ईच वैल्यू मतलब वन टू थ्री ये सब वैल्यू एन पे जाएंगी। उसके बाद पी, पी पे कौन सी वैल्यू जाएगी, विथ इंडेक्स वाली, ठीक है। तो यहाँ पर एन क्या करेगा, एन वैल्यू स्टोर कर लेगा आपकी वैल्यू, और पी क्या करेगा, इंडेक्स स्टोर करेगा। और फिर मैं इसको यहाँ पर प्रिंट करवा दे रहा हूँ index P value N. Run कराता हूँ इसको, तो मुझे यहाँ पर देखिए index zero value one, index one value two, इस तरह से आउटपुट मिल रहा है, ठीक है। मैप के साथ भी सेम चीज़ होती है आपकी। मैप के साथ मैं विथ इंडेक्स यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पर भी ये भी सेम काम करेगा जैसे ईच के साथ काम कर रहा है, इंडेक्स मुझे वैल्यू देगा। और यहाँ पर देखिए पैरामीटर में पास करा सकता हूँ। अगर मैंने पैरामीटर यहाँ पर तीन दे दिया तो इसका मतलब जो इंडेक्स वैल्यू जीरो से स्टार्ट हो रही है ना, जीरो वन टू थ्री, वो थ्री से स्टार्ट होगी, थ्री फोर फाइव। अब ये अलेवन जो है इसको थ्री वैल्यू मिलेगी, ये मतलब इंडेक्स का थ्री होगा और ट्वेंटी वन का फोर होगा, इस तरीके से, ठीक है। अब देखेंगे देखिए तो इंडेक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, थ्री से स्टार्ट होगी, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ठीक हो गया। अब आपका आता है सिलेक्ट मेथड और Reject मेथड। जैसे मैं आपसे कह रहा था सिलेक्ट मेथड क्या करेगा, जब कंडीशन ट्रू होगी, जैसे हमारे केस में कंडीशन क्या है, x modulus two is equal to is equal to zero, जब ये कंडीशन ट्रू होगी तो ये वैल्यू तब रिटर्न कर देगा जब ट्रू होगी, वरना रिटर्न नहीं करेगा। जैसे हमारे केस में वन से लेकर टेन तक की वैल्यू है तो वन टू थ्री फोर सब जाएगा, ठीक है। वन वैल्यू गई तो वो यहाँ पर कंडीशन फॉल्स हो गई, तो ये रिटर्न करेगा ही नहीं इसको। जब दूसरा यहाँ पर टू एक्स की वैल्यू टू जाएगी तो two modulus two is equal to zero true हो गया, तो टू यहाँ रिटर्न कर देगा, तो ई वन में टू सेव हो जाएगा। इस तरह से फोर सिक्स एट सारी वैल्यू यहाँ पर सेव हो जाएंगी हमारे ई वन में। देखिए two four six eight ten ये मैंने प्रिंट करवा लिया। उसी तरह से Reject क्या करेगा, जस्ट अपोजिट करेगा सेलेक्ट का, ये one two three four value देगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर कंडीशन फॉल्स हो रही है, फॉल्स में देगा। अब आता है आपका inject मेथड। अब देखिए inject मेथड जैसे मैं आपसे कह रहा था थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि ये दो वैल्यू लेता है। यहाँ पर देखिए दो, यहाँ पर मैंने वेरिएबल के नेम दिए हैं सम और एक्स, क्योंकि मुझे पता है कि Inject दो तरह की वैल्यू पास करेगा। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट क्या होगा इसमें, जो आपकी वैल्यू पास करेंगे, तो इस केस में हम कोई भी वैल्यू पास नहीं कर रहे हैं, ठीक है। देखिए कोई भी पैरामीटर मैंने पास नहीं किया है, कोई भी आर्ग्यूमेंट मैंने पास नहीं किया है, तो इस केस में ये टू को अपनी पहली वैल्यू ले लेगा, टू को पहली वैल्यू ले लेगा और एक्स क्या ले लेगा, फाइव वैल्यू ले लेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर मैं क्या करा रहा हूँ, सम और एक्स को प्रिंट करवा रहा हूँ, तो ये मुझे टू और फाइव प्रिंट करके दे देगा। फिर मैं यहाँ पर सम प्लस एक्स करवा रहा हूँ, सम की वैल्यू क्या थी, टू थी और फाइव सेवन हो जाएगा। जब दोबारा से रन होगा तो सम इसमें सेवन बन जाएगा और एक्स क्या बन जाएगा, एक्स बन जाएगा इसमें नेक्स्ट वैल्यू जो थी थ्री, थ्री वैल्यू बन जाएगी, ठीक है, थ्री वैल्यू बन जाएगी, ठीक हो गया। फिर सेवन और थ्री प्लस होंगे टेन आएगा, ठीक है, टेन फिर क्या बन जाएगा, फिर से टेन सेवन बन जाएगा और एक्स क्या बन जाएगा, नेक्स्ट वैल्यू मतलब फोर बन जाएगा, ठीक है। देखिए मैं इसको रन करता हूँ पहले, तो आउटपुट देखेंगे, पहले टू आया, टू किसका आया, सम का, ये था सम, ये बना एक्स, दोनों प्लस हुए आया सेवन, सेवन जो आउटपुट आएगा सेवन वो आपका सम बन जाएगा, ठीक है। अब ये सम बन गया, फिर ये एक्स बन गया, दोनों प्लस हुए फिर ये टेन बन गया और ये टेन क्या है, सम है, और फिर ये क्या है, एक्स है, ठीक है। फिर इन दोनों प्लस हुए तो ये रिटर्न हो गया, रिटर्न हो गया कहाँ चले गया, सम वन पे, जहाँ पर फोर्टीन आएगा आंसर हमारा। अगर मैं सम वन को प्रिंट करवाता हूँ तो देखिए फोर्टीन आ रहा है हमारा आउटपुट, क्योंकि यहाँ पर सम वन की वैल्यू फोर्टीन है। अगर देखिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक वैल्यू पहले से ही पास करके रखता हूँ, जैसे पैरामीटर पास किया मैंने पॉइंट जीरो, तो यहाँ पर जो p होगा इसमें वन पॉइंट जीरो जाएगा, x क्या होगा पहला आर्ग्यूमेंट जो कि बनेगा ट्वेल्व, तो one point zero multiply by twelve हो जाएगा, तो ये ट्वेल्व रहेगा, फिर ट्वेल्व बन जाएगा p और x क्या बन जाएगा नेक्स्ट वैल्यू फिफ्टीन, तो ट्वेल्व और फिफ्टीन मल्टीप्लाई होगा। फिर जो आंसर निकल के आएगा यहाँ पर से, क्या निकल के आएगा आपका वन एट्टी, ठीक है, वन एट्टी मल्टीप्लाई होगा थर्टीन से, ठीक है, फिर जो आंसर निकल के आएगा फिर वो मल्टीप्लाई होगा फोर्टीन से, ठीक हो गया। इसको रन किया मैंने तो देखिए 1.0 जो कि p की वैल्यू थी, जैसे मैंने आपको कहा ये p value बन जाएगी, ये x value बन जाएगी, फिर जो मल्टीप्लाई होगा वो p value बन जाएगी और ये x value बन जाएगी, फिर जो मल्टीप्लाई हो गया वो आंसर आया, फिर वो p value बन जाएगी और ये x value बन जाएगी, फिर से जो मल्टीप्लाई होगा वो बन जाएगा p value और ये बन जाएगी x value.
ठीक हो गया। यहाँ पर देखिए अब इस कोड को समझते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया, देखिए मैंने m और x लिया है और यहाँ पर मैं m और x की वैल्यू प्रिंट करवा रहा हूँ। तो सबसे पहले m ये बन जाएगा 12, x बन जाएगा 15, दोनों कंपेयर होंगे। यहाँ पर कंडीशनल ऑपरेटर लगाया है कि अगर m ग्रेटर देन होता है x से तो क्या करे, m को प्रिंट कर दे वरना x को प्रिंट करे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, 12 ग्रेटर देन 15, ये क्या होगा, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। फॉल्स हो जाएगी तो x यहाँ पर रिटर्न होगा, x। अब x क्या बन जाएगा, x मतलब 15 रिटर्न होगा। अब ये 15 जो है ये आपका m बन जाएगा और नई वैल्यू क्या बन जाएगी, x बन जाएगी। फिर इन दोनों में कंपैरिजन होगा, जो उसका आउटपुट आएगा वो m बन जाएगा और फिर ये x बन जाएगा। रन किया मैंने इसको, तो यहाँ पर आउटपुट देखिए आप, सबसे पहले 12 जो कि m था, फिर ये x बना, जो आउटपुट आया वो था m। ठीक है, इन दोनों में जो बड़ा था वो था 15। ठीक है, फिर यहाँ पर ये x बन जाएगा, इन दोनों में जो बड़ा होगा वो बन जाएगा फिर से m, और ये फिर से आ जाएगा फिर से x। ठीक है, तो इस तरह से आपके मेथड्स आपके काम करते हैं। अगर आपको गेट एग्जाम में आए हुए सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो आप हमारा दूसरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और आई बटन पे फ्लैश हो रहा होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.